पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों के अनुसार दिल्ली पुलिस के पास साइबर क्राइम की रोजाना 600 से अधिक शिकायतें आती हैं। इनमें से 10 फीसदी लोगों को साथ मोटी रकम की ठगी की जाती है। अधिकतर मामलों में जालसाजी के सरगना चीन, हांगकांग, दुबई, कंबोडिया, मलेशिया जैसे देशों में बैठकर ठगी कर रहे हैं। नमस्कार, मैं पंखुड़ी श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं अमर उजाला। टेलीग्राम ऐप पर निवेश के बहाने भोले भाले लोगों को लूटा जा रहा है। साइबर ठग व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वर्क फ्रॉम होम के नाम पर लोगों को अपने जाल में फंसाते हैं। शुरुआत में पीड़ितों को वीडियो लाइक एंड शेयर करने का टास्क देकर छोटे मुनाफे दिए जाते हैं। बाद में पीड़ितों की अलग आईडी बनाकर उनको टेलीग्राम ऐप पर एक ग्रुप में जोड़ दिया जाता है। वहां टास्क के नाम पर उनको 1000 से 50,000 रुपए हर दिन कमाने का झांसा देकर ठगी की जाती है। शुरुआत में मुनाफा देने के बाद पीड़ित इनके जाल में फंसकर मोटी रकम निवेश कर देते हैं। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों के अनुसार दिल्ली पुलिस के पास इस तरह की रोजाना 600 से अधिक शिकायतें आती हैं। इनमें से 10 फीसदी लोगों के साथ मोटी रकम की ठगी की जाती है। भारत में बैठे इनके गुर्गे न सिर्फ बैंक अकाउंट का इंतजाम करते हैं, बल्कि इनके लिए सिम कार्ड का इंतजाम भी करवाते हैं। करीब 200 से 250 बैंक खातों में ठगी की रकम को घुमाकर यूएस डॉलर, क्रिप्टो या बिटकॉइन में बदलकर विदेश भेज दिया जाता है। पिछले दिनों पकड़े गए साइबर ठगों के अकाउंट की पड़ताल करने पर एक खाते में 24 घंटे में 3 से 5 करोड़ की रकम के लेन देन का पता चला है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि 90 से 95 मामलों में पुलिस साइबर ठगों तक नहीं पहुंच पाती है। भारत में जो लोग इन साइबर ठगों के लिए बैंक अकाउंट और सिम कार्ड का इंतजाम करते हैं, पुलिस उन तक ही पहुंच पाती है। वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों का कहना है कि सचेत रहकर ही इस तरह की ठगी से बचा जा सकता है। आइए आपको बताते हैं कि साइबर ठगी के ट्रेंड्स क्या हैं। सबसे पहले तो work from home. Social media के जरिए जुड़कर साइबर ठग work from home, like and share और पार्ट टाइम जॉब की बात कर लोगों को जाल में फंसाते हैं। शुरुआत में कुछ मुनाफा देकर लोगों से मोटी रकम निवेश करवा ली जाती है। मोटी रकम लेकर पीड़ितों का नंबर ब्लॉक कर दिया जाता है। फिर आता है फेडेक्स कोरियर। फेडेक्स कोरियर की ठगी के मामले में साइबर ठग आपसे पार्सल में आपत्तिजनक चीजें भेजने की बात कर आपको डराते हैं। इसके बाद मुंबई पुलिस अधिकारी बनकर आपको डराया जाता है। बाद में डिजिटल अरेस्ट कर मोटी रकम ऐंठ ली जाती है। विदेशी दोस्त बनकर भी लोग करते हैं इस तरह की ठगी। इस तरह के मामले में वैवाहिक वेबसाइट के जरिए शादी का झांसा देकर दोस्ती की जाती है। विदेश से महंगा गिफ्ट भेजने और फिर उसके कस्टम में फंसने का झांसा देकर आपसे रकम ऐंठी जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं, निवेश का झांसा देकर भी फंसाते हैं लोग। स्टॉक मार्केट में निवेश के नाम पर आपसे संपर्क किया जाता है। कई बार आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग देकर मुनाफे वाले शेयर भी खरीदे जाते हैं। बाद में आपसे फर्जी वेबसाइट के जरिए निवेश करवा लिया जाता है। अधिकारी बनकर भी करते हैं ठगी। ऐसे मामले में आरोपी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी या आईपीएस अधिकारी बनकर फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी दूसरी साइट पर दोस्ती करते हैं। वहां घर का सामान सस्ते में बेचने का झांसा देकर रकम ऐंठी जाती है।
सेक्सटॉर्शन के नाम पर भी बहुत ठगी होती है। अनजान नंबर से आपको वीडियो कॉल की जाती है। इसके बाद आपका अश्लील वीडियो बनाकर आपको ब्लैकमेल किया जाता है। बाद में आपको बदनाम करने की धमकी देकर आपसे मोटी रकम वसूल की जाती है। फिर आता है गूगल सर्च के नाम पर ठगी। किसी भी कंपनी के कस्टमर केयर नंबर ढूंढने के लिए आप गूगल सर्च करते हैं। उस दौरान साइबर ठग आपसे संपर्क करके उस कंपनी का प्रतिनिधि बनकर बात करते हैं। बाद में आपको कोई ऐप डाउनलोड करवा कर आपका अकाउंट खाली कर लिया जाता है। आइए अब आपको बताते हैं ठगी होने पर आपको क्या करना चाहिए। ठगी का शिकार होने पर तुरंत एक नौ तीन शून्य पर कॉल करें। ऐसा करने से तुरंत आपकी ठगी की रकम को बैंक खाते में फ्रीज किया जा सकता है। साइबर ठगी होने पर नज़दीकी पुलिस स्टेशन या जिले के cyber police थाने जाकर अपनी शिकायत की जा सकती है। साइबर ठगी अगर 50 लाख से ज़्यादा है तो इसकी शिकायत स्पेशल सेल की आईएफएसओ यूनिट में करें। आप ऑनलाइन www.cybercrime.gov.in पर भी अपनी शिकायत दे सकते हैं। ठगी का शिकार होने पर national cyber crime reporting portal NCRP पर भी शिकायत की जा सकती है। शिकायत तक की नौबत ही ना आए तो बेहतर है। आइए आपको बताते हैं कि आप इस तरह के फ्रॉड से कैसे बच सकते हैं। अज्ञात नंबर से आए मैसेज पर कतई रिप्लाई ना करें। अंतर्राष्ट्रीय नंबर से आए मैसेज से खासकर सावधान रहें। व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर कोई ग्रुप बनाकर निवेश करने की बात करें तो उसे नज़रअंदाज करें। गूगल पर सर्च करते समय बहुत सावधानी बरतें। यदि कोई भी आपसे पेमेंट करने के लिए किसी लिंक पर क्लिक करने के लिए कहे तो कभी भी ना करें। सोशल मीडिया पर विदेशी बनकर दोस्ती करने वाले लोगों से खासकर सावधान रहें। कुरियर में आपत्तिजनक सामान भेजने की बात कोई कॉल करे तो उसे नज़रअंदाज करें। अज्ञात नंबर से आई किसी भी वीडियो कॉल को कभी भी पिक ना करें। सोशल मीडिया पर अज्ञात लोगों से दोस्ती करने से बचें। किसी को अपने बैंक खाते या उससे संबंधित कोई जानकारी ना दें। आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और इस तरह की और अहम जानकारी के लिए देखते रहिए अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।